एक मां ने अपने बेटे को पाल पोस के बड़ा किया, और जब पाल पोस के बड़ा किया, शादी हुई, घरों में झाड़ू पोंछे लगा करके उसने अपने बच्चे को पाल पोस के बड़ा किया होगा, डॉक्टर भी बना दिया होगा, उसकी शादी भी हो गई होगी। पर सास और बहू में क्या हुआ? नहीं बनी। तो सास बहू में नहीं बनी तो बहू ने अपने पति को प्रेरित किया और प्रेरित करके कहा कि एक काम करते हैं कि अपन अपनी मम्मी जी को आस्था वृद्धाश्रम में ले जाकर दाखिला दे देते हैं। उसने मां से कहा कि मां आपको वृद्धाश्रम में रहना पड़ेगा। मां ने कहा बेटा मैं पोते पोतियों के बिना जिंदा नहीं रह सकती। पर मां और बहू ने जिद कर ली, नहीं मम्मी आपको वहीं पर ही रहना पड़ेगा। अब जिद कर ली तो मां को जाना ही पड़ा। अब मां वृद्धाश्रम में आ गई। वृद्धाश्रम में जब मां थी तो बेटे ने मां से कहा कि मां तू चिंता मत कर, मैं हर 10-5 दिन में तुझसे मिलने के लिए आ जाया करूंगा और मैं तेरे खर्चे के लिए खर्चा पानी भी भेज दूंगा। बेटा डॉक्टर था। अक्सर ज्यादा पढ़े लिखे लोगों के मां बाप ही वृद्धाश्रम तक जाते, मजदूरों के मां बाप कभी वृद्धाश्रम में नहीं जाते। अक्सर ज्यादा पढ़े लिखे और ज्यादा ओहदेदार जो लोग होते ना और ज्यादा अपने आप को पैसे वाली पार्टियां समझते हैं, उनके मां बाप ही वृद्धाश्रमों तक पहुंचते हैं। मजदूरों के मां बाप कभी वृद्धाश्रम में नहीं पहुंचते। ये तो अभी जब हम यहां पर थे तो वृद्धाश्रम के संयोजक राजेंद्र जी परिहार हमारे पास बैठकर अपने एक एक वृद्ध की आप बीती सुनाने लगे कि साहब हमारे वृद्धाश्रम में जितने वृद्ध लोग हैं, आप उनकी अगर कहानियां सुन लें तो आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे कि किस किस स्थिति की घटनाएं घटित होती हैं। अब यहां पर मेरे पास इतना समय तो नहीं है कि उनमें से कोई 10 लोगों की आप बीती आप लोगों को सुना सकूं, पर एक व्यक्ति की आप बीती आपको यह सुना रहा हूं कि डॉक्टर ने कहा था कि मां मैं तेरे से मिलने के लिए आता जाता रहूंगा और तेरी हाथ खर्चे के लिए भी पैसे भेज दूंगा। और वो बेटा, डॉक्टर बेटा, अपनी मां को हाथ खर्चे के लिए 500 रुपये महीने भेजता रहा। मां के पास वो 500 रुपये आ जाते। महीने 2 महीने बीते, 6 महीने बीते, साल भर बीता।
बेटा कभी कभार आ जाता, नहीं आता तो नहीं आता। 1 साल बीता, 2 साल बीता, 2.5 साल बीत गए। अचानक डॉक्टर के पास फोन आता है वार्डन का, और फोन ये आता है, प्लीज जल्दी से पहुंचिए, आपकी मां की हालत ठीक नहीं है, उनको हार्ट की तकलीफ हो रही है, आप जल्दी से पहुंचिए। अब उसको लगा यार फिर ये मां का फोन आ गया, मां रोज कोई ना कोई बहाना बनाती रहती है मुझे बुलाने के लिए। उसने वापस फोन करके कहा अच्छा ठीक है, बस ये जैसे ही मेरे पेशेंट से फ्री होता हूं पेशेंट से, और मैं आपके पास पहुंचता हूं। 12 बजे फोन आया, मां इंतजार करती रही, करती रही, करती रही। आखिर शाम को 4:30 बजे बेटा और बहू पहुंचे अपनी मां से मिलने के लिए। पर जब वहां पहुंचे तो मां जिंदा नहीं थी। वृद्धाश्रम के बीच आंगन में लाश पड़ी थी, सफेद कफन से ओढ़ाई हुई। वो अंदर पहुंचा, अरे ये क्या? बोले आपकी मां चल बसी। तो क्या मां चल बसी? चौंका, ओह मेरी मां ने मुझे कितनी कठिनाइयों से पाल पोस के बड़ा किया, क्या कठिनाइयां उठाई, आज मां चल बसी। उसे अपना सारा अतीत याद हो आया। उसने पूछा क्या मां ने मरने से पहले मुझे याद किया? वार्डन ने कहा ए डॉक्टर, तुम क्या कह रहे हो कि मां ने तुझे याद किया? हकीकत यह है कि इन 2.5 सालों में तुझे याद करने के अलावा मां ने किया ही क्या था। वो यहां पर 2.5 साल तक तुझे याद करने के अलावा और करती ही क्या रही, रोजाना अपने बेटे को ही याद करती रही। आज मेरा बेटा आएगा, कल आएगा, पर तू ना आता रहा। पर डॉक्टर साहब, आपकी मां ने मरने से पहले आपके नाम पर चिट्ठी लिखी है, और वो चिट्ठी लिखा कर गई है। खत पकड़ाया गया, और जैसे ही डॉक्टर के हाथ में, बेटे के हाथ में खत आया तो उसने देखा कि 2 लिफाफे उसके हाथ में पकड़ाए गए। एक लिफाफा थोड़ा मोटा था, एक लिफाफा पतला था। और जब हाथ में खत आया तो बोले 2 लिफाफे, बोले आपकी मां ने आपके लिए ये लिफाफे दिए। उसने एक खत खोला, एक लिफाफा खोला तो उसमें चिट्ठी निकली, और उसमें चिट्ठी में लिखा हुआ था, मेरे प्यारे बेटे, मेरे तहे दिल की इच्छा थी कि मैं मरने से पहले अपने बेटे का मुंह जरूर देख लूं, पर लगता है मेरे नसीब में ऐसा नहीं है। पर मैं उम्मीद रखती हूं कि मैं मर जाऊंगी तो उसके बाद तो तू जरूर समाज के डर से ही सही, समाज को दिखाने के लिए सही, पर तू एक ना एक बार तो मेरे पास जरूर आएगा। बेटा मैं तो जा रही हूं अब, लेकिन तेरे लिए एक खत छोड़कर मैं जा रही हूं। बेटा तू मेरा बहुत प्यारा बेटा रहा, तू मुझे यहां पर तूने रखा, यहां पर लोगों ने मेरा खूब ख्याल रखा, यहां पर लोग आते थे और धर्मादि के रूप में ही सही, पर रोज मुझे 56 तरह के खाना यहां मिल जाता, अच्छे कपड़े वस्त्र मुझे यहां पहनने को मिल जाते थे। बेटा तू मेरा प्यारा बेटा था, तू मुझे हर महीने 500 रुपये महीने यहां पर भेजा करता था। पर मेरे प्यारे बेटे, यहां उस 500 में से कभी 5 रुपए भी खर्च करने की जरूरत नहीं लगी। बेटा मैं वो 500 रुपए तू मुझे हर महीने भेजता रहा मनी ऑर्डर से, मैं वो सारे पैसे तेरे लिए दूसरे लिफाफे में रख करके जा रही हूं।
बेटा ये दूसरे लिफाफे में 15,000 रुपये मैंने तेरे लिए रखे हैं, बेटा मैं तुझे सौंप कर जा रही हूं। बेटा मैं इस उम्मीद के साथ ये छोड़ कर जा रही हूं कि बेटा एक दिन मुझे बुढ़ापा आया, बेटा एक दिन तुझे भी बुढ़ापा, एक दिन बेटा तुझे भी बुढ़ापा जरूर आएगा। तुम तो मेरे प्यारे बेटे रहे, सो मुझे हर महीने 500 रुपया हाथ खर्ची के लिए भेजते रहे। बेटा जमाना बदल रहा है, कलयुग का प्रभाव बढ़ता जा रहा है, बेटा तू तो मेरा अच्छा बेटा था, सो 500 रुपये महीने हर माह तो मुझे भेजता रहा, पर आने वाला कल कैसा होगा मुझे नहीं पता। कल को कहीं ऐसा न हो कि तुझे तेरा बेटा 5 पैसे भी न भेजे, इसलिए मैंने तेरे बुढ़ापे की व्यवस्था के लिए ये 15,000 रुपये मैं तेरे लिए छोड़कर जा रही हूं, मैं ये 15,000 रुपये तेरे लिए छोड़कर जा रही हूं। बेटे ने खत पढ़ा, फपक फपक कर वहीं पर बैठ गया। वार्डन ने केवल इतना ही कहा, डॉक्टर साहब गम मत कीजिए, आदमी जैसा करता है वापस उसको एक न एक दिन वैसा ही भरना पड़ता है। आपने जो व्यवहार अपनी मां के साथ किया, आने वाले कल को वही व्यवहार हमारे बच्चे हमारे साथ कर सकते हैं। इसलिए समय रहते आदमी को चेत जाना चाहिए, और चेतने का काम यही है कि हर व्यक्ति के द्वारा अपने मां बाप के प्रति इतना सम्मान तो हो ही जाना चाहिए। मैं कभी भी अपने मां बाप की बेइज्जत नहीं करूंगी, नहीं करूंगा। अरे जब यहां पर प्रवचन सभा में ही जब एक बूढ़ी मां ने खड़े होकर ये कहा कि साहब मेरे 9-9 संतानें हैं, पर उन 9-9 सदस्यों में से एक भी संतान ऐसी नहीं है जो मेरी सेवा करती हो। जब एक बूढ़ी मां ने प्रवचन सभा में खड़े होकर यह कहा, साहब मेरे घर में मेरे 9 मेंबर हैं, मेरे पति चल बसे और उनकी 24,000 रुपये पेंशन आती है, और मेरे बच्चे मेरे पास एक पैसा भी मेरे हाथ नहीं लगने देते हैं और वो सारी पेंशन वो खा जाते हैं। मैं उन सारे लोगों से कहूंगा, चेतो चेतो, आने वाला कल तुम्हारा है। जो हम कर रहे हैं वो आने वाला कल हमारे साथ करेगा। दुआएं भी काम आती है और बददुआ भी काम आती है। मां के दिल को अगर सुकून दोगे तो दुआएं निकल कर आएगी, और तकलीफों पर तकलीफें दोगे तो बददुआ भी वहां से अवश्य बरसेगी हम पर।